हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो आज है 19 अगस्त 2024 से Chhattisgarh से जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर बनते हैं उसको इस video में हम देखेंगे और साथ ही इस video का पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के प्राप्त कर सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ। चलिए video शुरू करते हैं। हाल ही में चर्चित मनियारी नेचर कैंप किस जिले में स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपके पास 10 सेकंड है। 10 सेकंड के भीतर आपको उत्तर कमेंट करना है। इनका राइट आंसर हो जाएगा बी, जशपुर जिले में स्थित है। अब जशपुर जिले की बात आई है तो जशपुर जिले के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। जशपुर जिले की स्थापना उन्नीस सौ अंठानवे, मुख्यालय जशपुर नगर, मातृत्व जिला रायगढ़, रायगढ़ से पृथक करके जशपुर जिले का निर्माण किया गया है। समवर्ती राज्य तो उड़ीसा से लगा हुआ है, ठीक है। और यहाँ की जनजाति मुंडा, उरांव, पहाड़ी कोरवा यहाँ पर निवास करते हैं। हवाई पट्टी अंगडीह हवाई पट्टी राज्य शासन के अधीन प्रदेश में कुल कितने हवाई पट्टी हैं? तो कुल 9 हवाई पट्टी स्थित है। अभ्यारण्य बादलखोल अभ्यारण्य स्थापना 1975 में हुआ है। प्रदेश का सबसे छोटा अभ्यारण्य है, 105 वर्ग किलोमीटर में यहाँ फैला हुआ है, ठीक है। जलप्रपात रानीदाह जलप्रपात, दमेरा जलप्रपात, खुड़िया जलप्रपात, राजपुरी जलप्रपात, ये सब जशपुर जिले में स्थित है। कुनकुरी एशिया का सबसे बड़ा दूसरा कैथोलिक चर्च स्थित है या स्थापित है, ठीक है। पत्थलगांव लुडेंगा टमाटर की राजधानी, ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा चुका है। जशपुर पाट प्रदेश क्षेत्रफल के अनुसार प्रदेश के सबसे बड़े पाट प्रदेश में आता है। इस क्वेश्चन से भी आप इतना इंपॉर्टेंट फैक्ट को याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। राज्य सरकार Chhattisgarh के युवाओं को रोजगार हेतु सहायता प्रदान करने के लिए किस ऐप का शुभारंभ किया गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपके पास 10 सेकंड है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, Chhattisgarh रोजगार ऐप, ठीक है। ये किसके द्वारा जारी किया गया है? तो Chhattisgarh सरकार के द्वारा यहाँ जारी किया गया है, ठीक है। भूपेश, ये किनके द्वारा? तो माननीय, ठीक है, विजय शर्मा और विष्णुदेव साय के द्वारा क्या है, जारी किया गया है। इससे आपको रोजगार मिलेगा। इस ऐप में आपको रजिस्टर करना होगा। अभी इनकी जो डाउनलोडिंग है वहाँ दस हज़ार प्लस हो गई है, ठीक है। इनके द्वारा आपको रोज़गार जल्दी से प्राप्त होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
बस्तर में पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने व द बस्तर मड़ई का लोगो, बस्तर टूरिज्म सर्किट, ठीक है, मैप और थीम म्यूजिकल का विमोचन किया गया। यहाँ किनके द्वारा किया गया है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, विजय शर्मा के द्वारा किया गया है। यहाँ जो बस्तर की, ठीक है, पर्यटन क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए क्या है, द बस्तर मड़ई का लोगो का क्या है और साथ ही इनका जो बस्तर टूरिज्म मैप और थीम, इन दोनों का क्या है विमोचन उप मुख्यमंत्री द्वारा किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उम्मीद है आप लोगों ने ट्राई जरूर किए होंगे। भूतेश्वर नाथ महादेव मंदिर किस जिले में स्थित है? चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, गरियाबंद जिले में स्थित है भूतेश्वर नाथ। अब गरियाबंद की बात आई है तो गरियाबंद के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। गरियाबंद की स्थापना 2012, मुख्यालय गरियाबंद, मातृत्व जिला रायपुर, रायपुर से पृथक करके गरियाबंद जिले का निर्माण किया गया है। राजिम Chhattisgarh का प्रयाग महानदी सोढ़ूर पैरी के संगम पर स्थित है और ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जा चुका है। प्राचीन नाम पद्मावतीपुरी, राजीव लोचन मंदिर, नलवंशी शासक विशाल तुंग द्वारा इसको निर्मित करवाया गया है और इनका जो जीर्णोद्धार है पृथ्वीदेव द्वितीय कलचुरी शासक के द्वारा करवाया गया है। मंदिर में विष्णु की प्राचीनतम जो मूर्ति है, ठीक है, काले ग्रेनाइट पत्थर से बने हुए हैं। और गरियाबंद भूतेश्वर महादेव वर्तमान में Chhattisgarh का सबसे बड़ा शिवलिंग है जिसकी अभी बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि यह अभी सावन का महीना है, ठीक है, इसीलिए यहाँ अभी चर्चा में रहा है और Chhattisgarh का सबसे बड़ा शिवलिंग है, आप इसको याद रखिए। हीरा का भंडारण मैनपुट, पालियाखड़, बहराडीह, कोदोमाली, कुसमुंड से हीरा प्राप्त किया जाता है। उदंती अभ्यारण्य उन्नीस सौ तिरासी वन भैंसा के लिए प्रसिद्ध था। 2009 में टाइगर रिजर्व के लिए इसको रिजर्व किया गया। इस क्वेश्चन से भी आप इतना इम्पोर्टेंट फैक्ट को याद रखिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। प्रदेश का पहला नेत्र चिकित्सक संस्थान कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपके पास 10 सेकंड है।
इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, माना सिविल अस्पताल में खोला जाएगा। और माना कहाँ है? तो माना एयरपोर्ट का आप लोग नाम सुने ही होंगे, यहाँ रायपुर में स्थित है, अर्थात नया रायपुर में स्थित है। अब रायपुर की बात आई है, राजधानी रायपुर, तो उसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। रायपुर की स्थापना 2 नवंबर 1861, मुख्यालय रायपुर। रायपुर खारून नदी के किनारे बसा है। Chhattisgarh की राजधानी अटल नगर नवा रायपुर। अठारह में रायपुर को Chhattisgarh का संभाग बनाया गया। उन्नीस सौ सड़सठ में रायपुर को Chhattisgarh का सबसे प्राचीन और प्रथम नगर निगम बनाया गया। औद्योगिक क्षेत्र उरला प्रदेश का प्रथम औद्योगिक विकास केंद्र, सिलतरा प्रदेश का सबसे बड़ा औद्योगिक विकास केंद्र रहा है। तिल्दा राइस कॉम्प्लेक्स पॉलीपार का Chhattisgarh की सर्वाधिक राइस मिलें तिल्दा में स्थित है। आईटी पार्क का आईआईटी स्थित जंगल सफारी जो कि मड़वा ग्राम में स्थित है। परसदा वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है आने वाले एग्जाम में, क्योंकि यहाँ पर Chhattisgarh सीजीपीएल का भी मैच हुआ है। प्रमुख संस्थान देखते हैं, एनआईटी। एनआईटी का पूरा नाम एनआईटी नेशनल इंस्टीट्यूट टेक्नोलॉजी, ये कहाँ है? तो रायपुर में स्थित है। ऑल इंडिया मेडिकल संस्थान एम्स। पुरखौती मुक्तांगन राज्य सरकार द्वारा Chhattisgarh की प्राचीन संस्कृति को सहेजे एवं दर्शाने का प्रयास किया गया है। और यहीं पर है चंद्रखुरी कौशल्या माता, भारत का एकमात्र मंदिर जो हटकेश्वर खारून के तट पर स्थित है। ये video आप लोग को कैसा लगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। यदि मेरे इस video से यदि आपको हेल्पफुल मिला हो तब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, like share comment. Thanks for watching IndiaGarh.